नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं South Block Digital और मैं हूं आशीष कुमार। आप सभी का स्वागत करता हूं एक खास रिपोर्ट में, एक खास बातचीत में। जी हां, आज बात हम करने जा रहे हैं दिल्ली के यमुना बाजार स्थित मरघट वाला हनुमान मंदिर की। यह मंदिर इन दिनों काफी चर्चा में है दर्शकों, क्योंकि यहां पर कुछ ऐसा हुआ है जिससे हिंदुओं की आस्था को ठेस पहुंचाने वाला बताया जा रहा है। और यहां जो ये कार्य किया है ये किसी और ने नहीं बल्कि किसी दूसरे आ, मतलब कि लोगों ने नहीं बल्कि यहां पर जो प्रसाद बेचता है वो उसने किया है। और ये काफी मंदिर जो है फिर से एक बार चर्चा में आ गया है। और साथ ही जिस डिलीवरी बॉय ने यहां पर जो है नॉनवेज ऑर्डर करने का ऑर्डर जिसे मिला था, उस बंदे की पीठ थपथपाई जा रही है, क्योंकि उस बंदे ने जो है एक जो मिसाल पेश की है वो सबके लिए जो है वो प्रेरणादायक है, क्योंकि उसे भी पता है कि मंदिर जैसी जगहों पर, मंदिर के आसपास वाली जगहों पर जो है वो मीट मीट और जो नॉनवेज है उसे ऑर्डर करना आस्था के खिलाफ जो है एक तरह से आस्था के साथ जो है वो खिलवाड़ ही है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं दिल्ली के यमुना बाजार स्थित आपको मरघट वाला हनुमान मंदिर जो है काफी फेमस है। देश विदेश से लोग यहां पर आते हैं। राजधानी दिल्ली, नोएडा, गुरुग्राम, फरीदाबाद और दिल्ली एनसीआर की बात कर लें, आसपास के जो राज्य हैं हरियाणा, उत्तर प्रदेश और आपको पंजाब, यहां से भी लोग भगवान हनुमान की पूजा करने के लिए, उनका आशीर्वाद पाने के लिए लोग यहां पर पहुंचते हैं। लेकिन यहां जो हो रहा है, यहां जो हुआ है, उसको देखकर आप भी चौंक जाएंगे और एक मिनट के लिए सोचने को यह मजबूर जरूर हो जाएंगे कि कोई प्रसाद बेचने वाला ऐसा कैसे कर सकता है। जी हां, तो पूरी कहानी क्या है मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूं। दरअसल यहां पर 28 फरवरी को राम कचौड़ी वाला, जो कि इस हनुमान मंदिर के परिसर में ही दुकान लगाता है, दिन भर तो जो है यहां पर प्रसाद बेचा जाता है, लेकिन इसी बंदे ने जो है यहां पर अभिषेक नाम के एक बंदे का नाम सामने आ रहा है, जिसने 28 फरवरी को एक जो है पॉपुलर जो है आपको फूड डिलीवरी ऐप से उससे ऑर्डर किया था मटन, और मटन ऑर्डर करने के बाद जो है नॉनवेज मंगाया गया था। तो जब डिलीवरी बॉय मंदिर परिसर के पास पहुंचा, मंदिर पहुंचा, तो उसने देखा ये तो जो ऑर्डर प्लेसमेंट है ये मंदिर परिसर में है। तो उसको उस समय लगा कि मैं कैसे उस मंदिर में जाकर जो है ये नॉनवेज डिलीवर कर सकता हूं, और डिलीवरी किसी और ने नहीं किया है बल्कि एक ऐसे दुकान से किया गया है जो कि दिन भर मंदिर का प्रसाद बेचता है। भगवान हनुमान को, हनुमान जी को जो मंदिर का प्रसाद है वो ये बंदा बेचता है, दिन भर वो प्रसाद देता है लोगों को। लोग इसके पास बड़ी श्रद्धा से आते हैं कि आप प्रसाद बेच रहे हैं, हम प्रसाद लेते हैं, हनुमान जी को चढ़ाते हैं, उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। लेकिन राम कचौड़ी वाले जो है यहाँ पर ये जो दुकान है और ये बंदा जिसका नाम अभिषेक बताया जा रहा है, इस बंदे ने ऑर्डर किया और ये बंदा जब जो डिलीवरी बॉय वहां पर पहुंचा तो उसे लगा कि यहाँ पर तो ऑर्डर ही नहीं किया जाना चाहिए, क्योंकि ये ऐसी जगह है, ये धार्मिक जगह है और यहाँ पर नॉनवेज ऑर्डर करना वो भी हनुमान जी के मंदिर के परिसर में, ये तो सरासर गलत है। तो उसने अपने जो है इस ऑर्डर को कैंसिल करने के लिए कस्टमर केयर से भी कहा। लेकिन देखिए यहां पर मजाल क्या है, बातें किस तरह सामने आई हैं। वो जो बंदा है जिसने जब डिलीवरी बॉय ने वहां पर जो है नॉनवेज ऑर्डर करने से मना कर दिया तो वो खुद डिलीवरी बॉय से उलझ गया। जो कस्टमर है वो उलझ गया कि तुम मुझे कैसे नहीं दोगे, मैं तो यहाँ हर बार यही बुलाता हूं, यही मेरा मतलब कि आ, मतलब कि एड्रेस है, यहीं पर हर बार मुझे आ, जो है यहाँ पर डिलीवरी दी जाती है खाने की। तो ये चीजें हैं। और लेकिन यहां पर तारीफ करनी पड़ेगी उस डिलीवरी बॉय की जिसने कि हिंदुओं की आस्था का सम्मान किया है, ख्याल रखा है। उसने कतई यहां पर, उसने जो है बिल्कुल यहां पर ऑर्डर जो है प्लेस करने से मना कर दिया और इवन कस्टमर केयर से जो जानकारी सामने आई है, कस्टमर केयर से बातचीत कर इस ऑर्डर को तुरंत कैंसिल के लिए कर, करने के लिए कहा, क्योंकि यहां पर नॉनवेज जो है वो ऑर्डर किया गया था एक ऐसे जगह से जहां से लोगों की धार्मिक आस्थाएं, धार्मिक श्रद्धा और जो धार्मिक महत्व है वो जुड़ा हुआ है। तो ये जो आपको यमुना बाजार स्थित मरघट वाला जो हनुमान मंदिर है, यहां से ऑर्डर किया गया था। और देखिए इसमें कैसे चीजें बदली हुई हैं। यहां पर जो है जिससे ऑर्डर किया जाता है तो उस बंदे को डर जाना चाहिए कि भैया मैंने ऐसे जगह से ऑर्डर किया जहां पर लोग आस्था का केंद्र है, ये मंदिर परिसर है, मैं आपको जो है वो प्रसाद बेचता हूं और मैं कैसे ऑर्डर कर सकता हूं, तो उसको तो चुप हो जाना चाहिए मेरे ख्याल से। लेकिन इन आपको मैं क्या कहूं कि इन बेशर्मों की क्या जो ये हरकत है कि आप दिन भर प्रसाद बेच रहे हैं और शाम को आप जो है मटन खा रहे हैं, मटन आप आस्था के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, वो भी हनुमान जी के मंदिर में, जो कि बिल्कुल एक जो आस्था का केंद्र है लोगों का मरघट वाला हनुमान मंदिर। तो ये तरह की चीजें सामने आई। इसके बाद कस्टमर केयर ने खुद ये ऑर्डर जो है वो कस्टमर केयर से कहा, जो डिलीवरी बॉय उसने कहा कि ये ऑर्डर को कैंसिल किया जाए। और इस तरह की चीजें सामने आने के बाद जो है इस डिलीवरी बॉय की काफी तारीफ हो रही है। सोशल मीडिया पर भी इसे लोग खूब जो है अप्रिसिएशन दे रहे हैं, खूब इसकी प्रशंसा कर रहे हैं कि इस लड़के ने जो है वो हमारी आस्था का, यानी कि हिंदुओं की आस्था का जो है वो ख्याल रखा है। वीडियो जिसके जो जिस जब जब ये लड़का, मैं आपको बताऊं, जो कि डिलीवरी बॉय है, जो वहां पर ऑर्डर प्लेस करने के लिए गया था, उसने मंदिर परिसर में जाने से पहले एक वीडियो बनाया और उसमें वो कहता नजर आ रहा है और कि देखिए मुझे यहां का ऑर्डर मिला है, ये आस्था का केंद्र है, मंदिर है, यमुना बाजार स्थित मरघट वाला हनुमान मंदिर है और इसके अंदर परिसर से मुझे ऑर्डर आया है। तो वो चौंक जाता और उसने ये वीडियो बनाया। ये वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है और इसको लेकर तमाम तरह की बातें हैं और लोग जो है खूब सराहना कर रहे हैं इस डिलीवरी बॉय की कि इसने जो है अपनी आस्था का, लोगों की आस्था का जो है वो ख्याल रखा है। तो ये जो आपको मैं बताना चाहूंगा, जो अंदर से ये चीजें मंगाई गई, इसको लेकर मीडिया भी पहुंची है, तमाम तरह की बातें हो रही हैं और सख्त से सख्त कार्रवाई जो है इस दुकान वाले जो कि प्रसाद बेचता है दिन भर वहां पर यमुना बाजार जो मरघट वाला हनुमान मंदिर, वहां प्रसाद बेचता है, लेकिन ये बंदा वहां पर जो है शाम को मटन खा रहा है। अगर आप अशुद्ध होकर प्रसाद दूसरे को देते हैं तो आप पर ही जो है वो पाप चढ़ता है। लेकिन इस बंदे को जो वहां दुकान है राम कचौड़ी वाला, उसमें जो काम कर रहा है अभिषेक नाम का बंदा जो बताया जा रहा है, इसे शायद इस बात का या तो ज्ञान नहीं है या तो ये जानबूझकर कर रहा है कि ऐसी चीजें नहीं करनी चाहिए, वो भी हनुमान जी के मंदिर में या किसी भी मंदिर में ये चीजें नहीं होनी चाहिए। और इस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की जा रही है, क्योंकि लोगों की आस्था का जो है उसके साथ वो खिलवाड़ किया जा रहा है। लोगों को अभी तक तो नहीं पता था, अगर आपको पता, लोगों को पता होगा तो लोग ऐसे बिल्कुल भी इससे प्रसाद नहीं लेते। और मैं कहूंगा कि इससे तो प्रसाद बिल्कुल लेना ही नहीं चाहिए, क्योंकि ये बंदा वो कर रहा है जो कि बिल्कुल आस्था को ठेस पहुंचाने वाला है। तो बिल्कुल इस पे जो है कार्रवाई होनी चाहिए और लोग बिल्कुल इस पे मांग कर रहे हैं कि सख्त से सख्त कार्रवाई जो है इस बंदे पर की जाए, जो कि दिन भर प्रसाद बेचता है, आस्था के नाम पर पैसे कमाता है, घर चलाता है, लेकिन रात को जैसे ही शाम ढलती है या फिर किसी अन्य समय ये जो है आपको मटन नॉनवेज ऑर्डर करके खाता है। तो इसे सख्त से सख्त इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। आपके क्या विचार हैं इस वीडियोस पे, इस जो जो मामला है आपको यमुना बाजार स्थित जो आपको मैं बताना चाहूंगा मरघट वाला हनुमान मंदिर है, इसमें जो ये घटना हुई है, ये वीडियो सामने आई है, ये बातें सामने आई है, इस पर आपके क्या विचार हैं? आप हमें इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर जरूर बताएं और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें South Block Digital. नमस्कार।